मेरी साधना यात्रा का आरंब भी ठीक वैसे ही हुआ कि मुझसे सारा संसार कह रहा था कि मुरक्ता कर रहे हूँ जंगल जंगल और हिमाले के परवतों पर भटक कर कुछ नहीं मिलेगा इसलिए कुछ आधुनिक शिक्षा लो, राज्य सत्ता के साथ कारे करो लेकिन मुझे रिशिम मुनियों और हिमाले की सिद्धों की परंपरा पर पूर विश्वास था मैंने उनका जटिल मार्ग चुना बहुत कष्ट सहे, खुद को भी दुख पहुंचाया लेकिन ये सब व्यर्थ नहीं गया योग के मार्ग ने मुझे अंततः, अति उत्कृष्ट, अकल्पनिय, विसमें से भरे परी की समाधी अवस्था तक पहुंचा ही दिया अब ये सारा अस्तित्व मेरे भीतर प्रकाशित और प्रतिविंबित होता रहता है इसलिए आज आपको अपने अन्वफ से कह रहा हूं कि अध्यात्म की यात्रा में बढ़ते रहना आपको पूर्णता अवश्य मिलेगी